नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में एएनएम को लेकर बड़ी सूचना निकल कर आ रही है। जिस तरीके से दस हज़ार नियुक्तियाँ पत्र सीएम सर जो नीतीश कुमार जी है वितरण करेंगे, जिसमें कि कुछ नियुक्तियाँ पत्र को वितरण कर भी दिए गए हैं। और बात करें तो किन अभ्यर्थियों को ये नियुक्तियाँ पत्र दिया जा रहा है, किसको मिल रहे हैं और जो बच रहे हैं उसको कब मिलेगा, इन पर भी चर्चा करेंगे। साथ ही आ, क्या कुछ बयान आ रहे हैं नीतीश जी का, उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। जिस तरीके से आप लोगों की बहाली का इतने दिन हो चुके हैं तो इन सारे अपडेट का आना भी अब ज़रूरी हो गया था। तो इन सारी सूचनाएँ को हम आपको एक एक करके बताते हैं कि क्या कुछ सीएम सर ने कहे हैं आप लोगों के बहाली को लेकर और नियुक्ति पत्र किन को मिल रहे हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि कल के डेट में सीएम सर खुद अपने हाथों से पचहत्तर नियुक्तियाँ पत्र बांटे हैं, जिसमें कि दस हज़ार एक सौ एक पदों पर जो बहाली निकाले गए थे उनमें इतने पदों को सीएम सर खुद अपने हाथों से नियुक्तियाँ पत्र दिए हैं। और आपकी बहाली और ये बहाली जो Lrc amin का है, दोनों एक साथ आए थे। Lrc amin और आपका बहाली दोनों एक साथ आया था। आपका भी दस हज़ार पर आया था और इनका भी दस हज़ार पर आया था। इनका दस हज़ार एक सौ एक था, आपका दस हज़ार सात सौ नौ बहाली था। तो इनका अब नियुक्ति पत्र मिलने जा रहा है। नियुक्ति पत्र कुछ स्टूडेंटों को मिल भी गया है, जो भी पटना के थे, कुछ अभ्यर्थियों को बुलाकर दिया भी गया है, और जो अभ्यर्थी बच रहे हैं उसको अपने डिस्ट्रिक्ट में मिलेंगे। तो आप लोगों को लेकर क्या सूचनाएँ हैं, जो भी बीटीएससी के अभ्यर्थी है, तो आ, आपके साथ जो बहाली, कोई भी बहाली एक साथ जो निकलती है तो उस सारे बहाली को एक एक करके क्लियर किए जाते हैं। तो अब ये बहाली पूर्ण रूप से अब क्लियर हो चुका है। जो Lrc वाले बहाली है, जब नियुक्ति पत्र ही मिल गया है तो पूर्ण रूप से ये बहाली क्लियर हो चुके हैं। अब बचे आप सबके जो बहाली की जो प्रक्रिया है वो अब आप लोगों को जल्द ही होंगे, क्योंकि यहाँ पर सारे मंत्रीगण भी उपस्थित थे जब नियुक्तियाँ पत्र मिल रहे थे। तो कहीं ना कहीं अब आप लोगों के लिए जो नियुक्तियों के जो आप लोग इंतज़ार कर रहे हैं वो आप लोगों को बहुत जल्द देखने को मिलेंगे। और जिस तरीके से अब आप लोगों का नियुक्तियाँ होंगे उसमें अब सरकार का भी अहम रोल रहेंगे, क्योंकि आप लोग का भी नियुक्तियाँ पत्र सरकार ही वितरण करेंगे। जब भी आपको नियुक्तियाँ होंगे सरकार के द्वारा ही वितरण किए जाएंगे। तो ये बात भी आप लोग ध्यान में रखें। और सुप्रीम कोर्ट में जो केस चल रहा है उसको लेकर जो अपडेट आएंगे वो सारी जानकारियाँ भी हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। लेकिन नई बहाली का भी ऐलान किया जा रहा है बार बार, तो आप लोग अपनी तैयारी पर बिल्कुल ध्यान रहे। ये नहीं कि BTSC के इंतज़ार में आप बैठे रहे, नई बहाली भी चल जाए आपका और BTSC ANM भी आपसे हाथ से निकल जाए। तो ऐसा गलती बिल्कुल भी नहीं करें। इस नंबर पर आप लोग कॉल करके व्हाट्सअप करके क्लास ज्वाइन कर लीजिए। डेली क्लास चलता है seven zero five zero eight seven two nine nine six. आज इस नंबर पर व्हाट्सअप करके कॉल करके क्लासेज ज्वाइन कर सकते हैं। और आप लोगों को नियुक्ति पत्र को लेकर बहुत जल्द सूचनाएं देखने को मिल सकते हैं। और वैसे सुप्रीम कोर्ट में क्या कुछ निर्णय देते हैं अब उन पर डिपेंडेंट है पूरी तरीके से। और फाइनली जो Lrc विशेष सर्वेक्षण वाले अभ्यर्थी थे उनको नियोजन पत्र जो नियुक्ति पत्र है वो सौंप दिया गया है। अब इन लोगों को बहाल कर दिए जाएंगे। और आप लोगों को अब देखते हैं कितना समय लगता है, क्योंकि आप लोग का भी बाईस में निकाला था बहाली, इनका भी बाईस में आए थे। तो चलिए आगे की जो इन्फॉर्मेशन आएंगे एएनएम को लेकर, जो BTSC ANM को लेकर, तो वो सारी जानकारियाँ हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। आपकी क्लासेज भी रेगुलर चलते रहेंगे। आप लोग क्लास बिल्कुल भी मिस मत करिएगा, क्योंकि आपको क्लासेज में लाइव क्लास रहते हैं, तो जिससे कि आपको डायरेक्ट वहाँ से आप कनेक्ट करके कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट हो तो वो पूछ सकते हैं। तो आगे की इन्फॉर्मेशन आपको मिलते रहेंगे।